आईए आपका अपना यूट्यूब चैनल दियर बंबं सर में स्वागत है प्रिये दोस्तां भाईयां एवंग बाहनां इस वीडियो में मैं माइन्ड को कैसे कंट्रोल किया जाए इसके बारे में डिटेल से बताऊंगा माइन्ड को कंट्रोल करने का मतलब है खुद को जीतना अर्था दुनिया का विजेता आपने महापुरुसाँ जैसे भगवान बुद्ध महावीर इत्यादी का कथन सुना होगा हजारों लराईयों जीतने से बेहतर है कि आप खुद को जीत लें फिर वो जीत आपकी होगी जिसे कोई आपसे छीन नहीं सकता स्वर्गदूत और ना कोई राक्षस आपका मन सब कुछ है आप जैसा सोचेंगे वैसा बन जाएंगे आएए इस टॉपिक का पहला भाग है माइंड आखिर अनकंप्रोल होता क्यूं है यदि आपके साथ कोई अत्याचार कर दे धोखा दे ठाग ले जूठ बोले छाल करे इच्छा पूर्ती ना हो आपको भूख लग गया हो कमजोर हो गया है या किसी काम को करते करते उप गया है संगती गलत पकरा गया हो यदि आप लरका हैं और जादा तर समय लरकी के आसपास मनराते रहते हैं बहन को छोर कर यदि आप लरकी हैं और लरका के आसपास मनराते रहते हैं भाई को छोर कर मोबाईल को आप लिमिट से ज़ादा देखते हैं इन सभी परिस्थितियों में माइंड का अनकंट्रोल होने की संभावना बरही नहीं जाता बलकी ये निश्चित है कि आपका माइंड अनकंट्रोल होगा इस टॉपिक का दूसरा भाग है माइंड को अनकंट्रोल होने से नुकसान माल लिया जाए आपके साथ कोई अत्याचार किया ठग लिया, जूठ बोला, छाल किया इससे आपके माइंड में भैंकर गुसा, क्रोध की उत्पत्ती होगी और आप निश्चित है कि उनसे इसका बदला लेना चाहेंगे इसमें कोई सक नहीं है उसमें भी क्रोधित माइंड से इसका परिनाम होगा कि उससे ज़्यादा छती नुक्सान आपका हो जाएगा अनकंट्रोल माइंड का यही परिनाम होता है मैंने इस पर बहुत बार एक्सपेरिमेंट किया है मान लिया जाए आप भैंकर क्रोध में आकर फाइटम फाइटा मुक्का मुक्की लाठी डंटा इत्यादी का परियोग करते हैं तो आप दोनों में से कोई या दोनों घायल होने की संभावना बर ही नहीं जाती बलकि मिश्चित है कि घायल हो जाएगा इससे आप दोनों में से किसी एक का विनास भी हो सकता है यह ठीक नहीं है मन लिया जै यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो हो सकता है आप फ्यूचर में भविस्य में इस देश का बहुत बड़ा आदमी बनने वाला हो तो यह सपना अधूरा रह जाएगा मैं यही सलाह दूँगा यदि आपको बदला लेना ही है दंड देना ही है तो सांत माइंड रख कर धीरे धीरे योजना बना कर उसको सारीरिक कोई भी नुकसान नहीं पहुँचाएं लेकिन दंड इससे भी बड़ा दीजिए और वो दंड है समाज के बीस आदमी के सामने उनसे हिसाब लीजिए आपने ऐसा क्यूं किया कैसे किया इसका जुर्माना भर ये इससे होगा कि आपका पावर सक्ती हजार गुना बर जाएगा और आपसे वो जिन्दी भर भैभीत रहेगा आपका सलामी बजाएगा लेकिन फिर भी आपको सचेत रहना है कहीं दोबारा उसने विश्वास घात न कर दे जब आपको किसी से जगरा हो जाता है तो मैंड का क्या हाल होता है आपको पता ही होगा मैंड को अनकंट्रोल होने से टाइम, धान, जण, मैंड की सांती, समाच की सांती, देश की सांती को भारी नुकसान पहुचता है अब आप लोग जान गए होंगे कि मैंड अनकंट्रोल होने का क्या परिनाम होता है आईए अब जानते हैं कि मैंड को पूरी तरह से कंट्रोल में रहने से फाइदा क्या क्या होता है जब मैंड पूरी तरह कंट्रोल में रहता है तो मैंड बिलकुल निश्चल, पानी की तरह बिलकुल सांत रहता है इस दुनिया का सभी ग्यान का उत्पत्ती सांत माइंड और एकाग्र चित माइंड से हुई है पानी में जब उबाल आता है तो उसमें इमेज नहीं दिखता यही हाल माइंड के साथ होता है इसलिए बात बात पर उबलिये नहीं जब माइंड सांत रहेगा तब कुछ भी पर होगे तो माइंड में इंटर करेगा अर्थात माइंड में आसानी से घुशेगा सांत माइंड में इनर्जी जदा होती है और जब इस इनर्जी का परहार किसी काम पर करते हैं तो उस काम को पुर्ण होने की संभावना बहुत अधिक होती है सांत माइंड वाला लरका लरकी या किसी भी व्यक्ति को चहने वाला अधिक होती है सांत माइन्ड वाला आदमी समाज में आदरनिय, पुजनिय, नमनिय होता है सांत माइन्ड ग्यान का भंडार है जस्ट लाइक अलबर्ट आइंस्टीन माइन्ड जब कंट्रोल और सांत रहेगा तो आप बिमार भी नहीं परेंगे क्योंकि पूरा सरीर को माइन्ड कंट्रोल करता है आप लोग जानते ही होंगे हम लोग जो भी खाते हैं उसका 80% इनर्जी माइन्ड खर्च करता है सांत और कंट्रोल में माइन्ड रहेगा तो फेमली तथा किसी और्गेनाइजेशन को अच्छी तरीका से चला पाएंगे कंट्रोल और सांत माइन्ड से पूरी दुनिया को मुठी में कर सकते हैं जैसे भगवान बुद्ध जब आप कंट्रोल और सांत माइन्ड से कोई बात बोलेंगे तो सभी लोग कान लगा कर सूनेंगे और भी कई सारे अनलिमिटेड फाइदा है आईए अब चलते हैं माइन्ड को पूरी तरह कंट्रोल और सांत कैसे रखा जाए गलत विचारों को माइन्ड पर एटेक आकरमन मत करने दीजिए यदि आकरमन कर दे तो उसको जितना जल्द हो सके उसे निकाल कर फेक दीजिए यदि किसी ने आपके साथ बुरा वेहवार किया तो उसको तुरंत भूलने का कोशिस कीजिए वैसे मैं जानता हूँ तुरंत नहीं भूलाया जा सकता लेकिन यदि भूला दीजिएगा तो आपका समय वर्तमान में बीतेगा नहीं तो भूतकाल को सोचने में आपका वर्तमान समय बरबाद हो जाएगा जो आदमी किसी बुरा घटना को तुरंत भूल जाता है समझ लीजिए वो आपसे जादा गुनी आदमी है अपनी इच्छा को कंट्रोल में रखिए क्योंकि जब इच्छा की पूर्ती नहीं होती है तभी क्रोध उठता है अपनी माइंड को काम पर फोकस कीजिए अपना काम ही भगवान है ऐसा सोचिए वर्क अर्थात काम ही आपको उचाई पर ले जाएगा खेलिये खेलने से माइंड साफ और कुसागर होता है यदि आपको कोई दोस्त है तो दोस्तों संग कुछ समय बिताईए उनसे भी कुछ सीखने को मिलेगा दोस्त जिंदगी का सबसे मुलिवान धन है जब सोने जाते हैं बाथरूम जाते हैं तो अपनी ध्यान अर्थात चेतना को आती जाती सांसों पर लगाईए यदि आपको क्रोध आ रहा है तो अपनी विवेक सक्ती से सोचिए इसका रीजन क्या है तुरंत इसका रियक्षन मत दीजिए यदि देने का मन भी हो तो सोचिए एक घंटा बात देंगे तब तक आपका गुस्ता सांत हो जाएगा यदि समय मिले तो रीर का हड़ी सीधा करके बैठिए मेडिटेशन कीजिए इससे माइंड में बलड सर्कूलेशन अच्छी तरीका से होता है और बर्मांड की सारी उर्जा आप में केंद्रित होने लगती है चलिए फिरिये तो गर्दन जुका कर बुरहा की तरह मत चलिए रीर का हड़ी सीधा करके युवा की तरह चलिए हमेशा दूसरों का हित सोचिए दूसरों के बारे में बुरा सोचने से आपका माइंड और हिर्दय दोनों गंदा होता है सभी दोस्तों भाईयों एवन बहनव की जैहो भारत माता की जैहो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक कोमेंट सेर करें और बेल का घंटी भी बजा लें जिससे आल नोटिफिकेशन आपके मोबाइल में तुरंत इंटर करेगा